उनका असर समाप्त हो चुका है, तो वो उसी असर को दिखाने के लिए फिर से आना चाहते हैं कि नहीं, अभी हमारा असर शेष है। बाकी उत्तर प्रदेश में उनका कोई असर नहीं।
तो
सांसद जी, जिस तरीके से आपने बीते महीनों में Priyanka gandhi को, प्रियंका वाड्रा को चैलेंज किया था कि कैसरगंज से आकर चुनाव लड़ लें, फिर चैलेंज करते हैं।
वो एक बात, एक संदर्भ था, एक संदर्भ था और उस संदर्भ में मैंने कहा था, अब आज भी आ जाए तो स्वागत है, कोई दिक्कत थोड़ा है। हाँ हाँ हाँ,
तो ये विलंब क्यों?
इसके पीछे कोई कारण है और कोई बहुत अच्छा कारण है। कैसरगंज के लोगों को बहुत बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है, अचानक मिलेगी।
यानी जो।
नमस्कार, next nine news देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ प्रांशु राठौर। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं हमारी सहयोगी माही। माही, आज चर्चा करेंगे उत्तर प्रदेश की हॉट सीट मानी जाने वाली कैसरगंज सीट के बारे में, जिस सीट पर पांचवें चरण में मतदान होने जा रहे हैं, यानी कि बीस मई को। देखा जा रहा है कि पहले और दूसरे चरण के लिए मतदान की प्रक्रिया संपन्न हो चुकी है। उन्नीस अप्रैल और छब्बीस अप्रैल को ये वोटिंग हुई है और अब सात मई का इंतजार किया जा रहा है। लेकिन सात मई का इंतजार इस वजह से भी किया जा रहा है कि तीसरे चरण के लिए मतदान तो होंगे, लेकिन तीसरे चरण के मतदान के साथ साथ सात मई को एक बड़ा फैसला आएगा जो कैसरगंज सीट से जुड़ा हुआ है। दरअसल कैसरगंज से मौजूदा समय में सांसद बीजेपी के नेता BrijbhushanSharanSingh पर कोर्ट का अहम फैसला आएगा। महिला पहलवानों ने जो यौन उत्पीड़न का आरोप BrijbhushanSharanSingh पर लगाया है, उस आरोप में वह लंबे वक्त से फंसे हुए हैं और अब कोर्ट उनकी याचिका पर अहम सुनवाई करने वाला है सात मई को, क्योंकि बीते कुछ दिन पहले जो सुनवाई हुई थी उस सुनवाई में देखा गया, जो छब्बीस अप्रैल को जो फैसला आना था, उस फैसले में देखा गया कि कोर्ट ने उनकी याचिका को खारिज कर दिया, दोबारा जांच करने को लेकर याचिका दायर की गई थी। वहीं यहाँ पर यही सवाल बन जाते हैं, कैसरगंज सीट जहां से BrijbhushanSharanSingh लंबे वक्त से सांसद हैं, जिस तरह से उनका दबदबा देखने को मिलता है, उस दबदबे को बीजेपी क्या इस बार भी कायम रखना चाहेगी? क्योंकि नामांकन की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है और तीन मई तक इस सीट पर नामांकन होंगे, वहीं अमेठी सीट पर भी। ऐसे में रायबरेली, अमेठी और कैसरगंज सीट, इन तीनों ही सीटों पर नजरें टिकी हुई। क्या BrijbhushanSharanSingh को टिकट इस बार मिल पाएगा या नहीं?
जी बिल्कुल प्रांशी, जिस तरीके से BrijbhushanSharanSingh का अपने क्षेत्र में तो दबदबा है ही, बाकी के और आसपास के आप क्षेत्र देखेंगे वहां पर भी उनका दबदबा देखने को मिलता है। अब ऐसे में BrijbhushanSharanSingh जो कंट्रोवर्सी इनकी चल रही है पहलवानों को लेकर, अब उस पर भी ये पूरा फैसला टिका हुआ है, क्योंकि बीजेपी को आपने देखा होगा इसके पहले भी वो तमाम विवादित चेहरों से बसती हुई दिखाई दी है, जिसमें साध्वी प्रज्ञा और विदुड़ी और तमाम ऐसे चेहरे हैं, वरुण गांधी आप अमेठी सीट से अभी आपने जिक्र किया, तो ये तमाम चेहरे बीजेपी बसती हुई नजर आई है। अब ये पूरा जो मामला टिका हुआ है ये सात मई को बृजभूषण सिंह के ऊपर क्या कोर्ट का फैसला आता है उसके बाद ये सारा बीजेपी मुझे लगता है इस सीट पर उनका नाम घोषित कर सकती है। लेकिन ऐसे में देखना होगा कि ये आप BrijbhushanSharanSingh जिस तरीके से पूरा अभी आप देखिए जनता के बीच में जा रहे हैं, रैलियां कर रहे हैं, जनसभाएं कर रहे हैं, ऐसे में उन्होंने गारंटी भी दे दी है कि निन्यानवे परसेंट चांसेस है कि उनको टिकट मिलेंगे। तो ऐसे में कहा जा सकता है कि BrijbhushanSharanSingh की इस बार वहां पर सीट पक्की है।
अच्छा माही, आपने एक बात कही कि निन्यानवे प्रतिशत कहीं ना कहीं देखा जाए तो उन्हें टिकट मिल सकता है। यहाँ की आवाम पर रुख कर लिया जाए, जनता पर रुख कर लिया जाए तो वह ये भी कहते हुए नजर आए हैं कि वह पूरी तरीके से श्योर हैं कि इस बार भी बृजभूषण को टिकट मिलेगा। और दूसरी ही तरफ वो कहते हैं कि या तो परिवार के किसी सदस्य को मिल सकता है, यानी कि यहाँ पर जो नाम उभर कर सामने आया वो उनकी पत्नी का भी उभर कर सामने आया, केतकी देवी का। और केतकी देवी एक वक्त चुनाव लड़ती हुई नजर आई थी जब BrijbhushanSharanSingh किसी अन्य मामले में जेल पहुंचे थे, उस वक्त बी जे पी ने उन्हें आगे किया था। लेकिन बेटा हो या फिर पत्नी हो, दोनों के लिए वह इनकार करते हैं। तो क्या BrijbhushanSharanSingh इस बार कोई बड़ा खेल करते हुए नजर आ सकते हैं? यहाँ पर यह बड़ा सवाल बन रहा है इस वजह से क्योंकि हाल ही में बृजभूषण ने आ, देखा जाए अपनी उम्मीदों को जाहिर कर दिया। उन्होंने साफ तौर पर यह कहा मीडिया के सामने कि देखिए कैसरगंज से Priyanka gandhi चुनाव लड़ना चाहें तो उनका स्वागत है, और वह कहते हैं कि जल्द ही खुशखबरी मिलेगी। तो दर्शकों को सबसे पहले वो बयान सुना देते हैं।
क्या लगता है जब rahul gandhi अमेठी आ रहे हैं, Priyanka gandhi वाड्रा रायबरेली, तो क्या लगता है आपको कि इस पूर्वांचल पे भी इसका असर पड़ेगा क्या?
देखिए, उनका यहाँ पर कोई असर नहीं, उनका प्रियंका जी का और राहुल जी का हमारे इस पूर्वांचल पर कोई असर नहीं है। उनका असर जो होगा अमेठी में होगा, जो असर होगा रायबरेली में होगा, वो भी उनको पता चल जाएगा। लेकिन मेरे इस क्षेत्र में उनका कोई असर नहीं। और आप कह सकते हो कि जो उनका असर समाप्त हो चुका है तो वो उसी असर को दिखाने के लिए फिर से आना चाहते हैं कि नहीं, अभी हमारा असर शेष है। बाकी उत्तर प्रदेश में उनका कोई असर नहीं।
तो
सांसद जी, जिस तरीके से आपने बीते महीनों में Priyanka gandhi को, प्रियंका वाड्रा को चैलेंज किया था कि कैसरगंज से आकर चुनाव लड़ लें, फिर चैलेंज करते हैं।
वो एक बात, एक संदर्भ था, एक संदर्भ था और उस संदर्भ में मैंने कहा था, अब आज भी आ जाए तो स्वागत है, कोई दिक्कत थोड़ा है। हाँ हाँ हाँ,
तो ये विलंब क्यों?
इसके पीछे कोई कारण है और कोई बहुत अच्छा कारण है। कैसरगंज के लोगों को बहुत बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है, अचानक मिलेगी,
यानी जो समझ रहे हैं वही चीज सही है ना?
अचानक कोई बहुत बढ़िया चीज मिलेगी, पूरा क्षेत्र खुश हो जाएगा एकदम।
तो जिस तरीके से समर्थक है, इसके मतलब ये मान लिया जाए कि भारतीय जनता पार्टी के अगले कैंडिडेट BrijbhushanSharanSingh होंगे।
इनको अब ये तो हम हमारा निर्णय नहीं है, पार्टी का निर्णय।
मतलब आपके कार्यकर्ताओं को खुशखबरी मिलने वाली है।
हमारे कार्यकर्ताओं को खुशखबरी कोई बहुत बड़ी मिलने वाली है।
जय श्री राम।
अब माही, इस पर आप क्या कहना चाहेंगी? बड़ी ही उम्मीदों के साथ BrijbhushanSharanSingh अपनी बात रख रहे हैं, परिवार के किसी अन्य सदस्य को वह उतारना भी नहीं चाहते, यानी कि कुल मिलाकर देखा जाए इस सीट पर वह कब्जा अब भी चाहते हैं। तो ऐसे में क्या वह अब कोई बड़ा खेल करने की तैयारी में नजर आ सकते हैं?
जी बिल्कुल प्रांशी, जहां तक रही BrijbhushanSharanSingh वाकई में अपने परिवार के किसी मेंबर को टिकट नहीं देना चाहते, उसके पीछे की एक बड़ी वजह यह भी है कि BrijbhushanSharanSingh चाहते हैं कि अगर उन्होंने अपनी पत्नी या बेटे को टिकट दे दिया तो कहीं ना कहीं वो गलत प्रूफ हो जाएंगे, और जो ये बातें वहां के क्षेत्र में चल रही हैं जिसकी वजह से वो कहीं ना कहीं अपनी पत्नी और बेटे को उससे दूर रखना चाहते हैं। जब उनको कोर्ट की तरफ से झटका मिलेगा, अभी उनको कोर्ट के ऊपर भरोसा है, इसकी वजह से वो चाह रहे हैं कि टिकट उन्हीं को मिले। अगर उनकी पत्नी को टिकट दे दिया जाता है तो पहली बात तो समाज में उनका गलत ओहदा बनेगा, उसके बाद उनका राजनीतिक जो करियर है वो खतरे में पड़ सकता है, जिसकी वजह से BrijbhushanSharanSingh इस चीज से बचते हुए लगातार नजर आ रहे हैं। लेकिन अब देखना होगा कि बीजेपी उन पर इस बार अगर उनका कोर्ट से फैसला आ जाता है उनके पक्ष में तो बीजेपी उन पर क्या फैसला लेते हुए दिखाई देती है, और अगर उनकी पत्नी केतकी सिंह को टिकट दिया जाता है, वो दोषी पाए जाते हैं, तो कहीं ना कहीं BrijbhushanSharanSingh को पता है कि उनका जो कैरियर है वो खत्म होने वाला है।
वाकई में कहीं ना कहीं करियर तो दांव पर लग ही जाएगा। कयास अटकलें ये तक तेज हो गई कि समाजवादी पार्टी की तरफ BrijbhushanSharanSingh का रुख हो सकता है। दूसरी ही तरफ यहाँ पर एक और बड़ी बात ये निकलकर सामने आ जाती है कि बीजेपी आखिरकार BrijbhushanSharanSingh को टिकट देगी या पार्टी के किसी अन्य नेता पर दाव लगा ही देगी। सियासी जानकारों का कहना साफ तौर पर रहा है कि बीजेपी ने जिस तरह से अस्सी में से पचहत्तर सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारे हैं, बाकी के अन्य दलों के पास आ, कुछ सीटें सौंप दी गई हैं उत्तर प्रदेश में। और ऐसे में यहाँ पर सवाल तो ये भी बन जाते हैं कि वरुण गांधी, जिनका पीलीभीत से टिकट काट दिया गया, ये कहा गया कि रायबरेली से वह चुनाव लड़ सकते हैं, रायबरेली से वह अब इस प्रस्ताव को ठुकराते हुए नजर आ रहे हैं, ये सूत्रों के मुताबिक दावे किए जा रहे हैं। बात यहाँ पर बीजेपी से महिला नेत्री अपर्णा यादव को लेकर कर ली जाए। अपर्णा यादव को लेकर माही ये तक कयास तेज हो गए हैं कि अब तक उन्हें कोई जिम्मेदारी नहीं मिली, तो कहीं ना कहीं कैसरगंज सीट से उन्हें उतारा जा सकता है। दूसरी ही तरफ अपर्णा कहती है कि रायबरेली से Priyanka gandhi अगर उतरती है तो उनके सामने उन्हें उतार दिया जाए तो वह जीत हासिल करके दिखाएंगी, रायबरेली बीजेपी के पास आ जाएगी। क्या यहाँ पर बीजेपी महिला वोट बैंक को बढ़ावा देने के लिए या फिर महिला पहलवानों को देखते हुए एक बड़ा फैसला ये ले सकती है, क्या अपर्णा को कैसरगंज से उतारा जा सकता है?
हाँ जी बिल्कुल, मुझे ऐसा नहीं लगता। अगर ये जिस तरीके से BrijbhushanSharanSingh का अभी चल रहा है पूरा मामला, और अगर उनको नहीं मिलती है सीट तो कहीं ना कहीं उनकी पत्नी आगे आ सकती है। अपर्णा यादव जाहिर तौर पर भाजपा अगर करना होता तो इसके पहले भी अपर्णा यादव को प्रत्याशी बना चुकी होती है। तमाम सीटें ऐसी खाली हैं जिसपे भाजपा ने उनको उम्मीदवार नहीं बनाया। मैनपुरी का देख लीजिए, उनकी कयासबाजी जारी थी, लेकिन उन्होंने साफ तौर पर मना कर दिया था कि वो अपने परिवार के खिलाफ चुनाव नहीं लड़ेंगी, और उन्होंने Priyanka gandhi की सीट पर जरूर अपनी मंशा जाहिर की है। अब वो BrijbhushanSharanSingh के खिलाफ अगर उतरती भी है मैदान में तो उनके जो जीतने के चांसेस है वो उतने ज्यादा बढ़ेंगे नहीं, तो भाजपा किसी भी एंगल से रिस्क नहीं लेना चाहेगी। वो चाहेगी या तो बृजभूषण शरण सिंह को टिकट मिले या तो उनके परिवार के किसी मेंबर को मिले, जिस तरीके से भाजपा ये प्रयास पहले भी करती हुई नजर आई है।
अब यही देखना होगा कि बीजेपी आखिरकार कैसरगंज सीट पर राजपूत वोट बैंक हो चाहे अन्य वोट बैंक हो, जिन वोट बैंक को बृजभूषण शरण सिंह ने बखूबी संभाल रखा है, देखते हैं कि बीजेपी यहां पर उन्हें दरकिनार करेगी या नहीं। अगर दरकिनार कर देती है तो बृजभूषण शरण सिंह क्या कोई वाकई में बड़ा खेल कर देंगे? आपको जानकारी दे दें कि दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट में ये इस मामले पर लगातार सुनवाई चल रही है। अब देखते हैं कि आखिरकार राउज एवेन्यू कोर्ट की तरफ से सात मई को क्या फैसला आता है, क्योंकि तीन मई तक तो नामांकन की प्रक्रिया चलने वाली है, लेकिन इस तारीख तक, तीन मई की तारीख तक बीजेपी क्या वाकई में बीजेपी से किसी अन्य नेता को उतार देगी या फिर बृजभूषण शरण सिंह के किसी परिवार के सदस्य को। इस पूरे ही मामले पर आपकी क्या कुछ राय प्रतिक्रिया है, कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तब तक के लिए आप देखते रहिए next nine news.